Hello everyone, so welcome to my channel. तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं Graph के कंसेप्ट्स और क्वेश्चंस। ठीक है, एक तो मेरा अलग से Graph का Playlist है जहाँ पर मैं सिर्फ क्वेश्चंस बनाता हूँ और समझाता हूँ, बट ये Playlist बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस Playlist में मैं Graph के कॉन्सेप्ट्स बताऊँगा। ठीक है, देखो कॉन्सेप्ट्स बताना और क्वेश्चन सॉल्व करना दोनों डिफरेंट है, but they are very much related, क्योंकि किसी भी क्वेश्चन को आप बनाते हो तो it is always related to some concept. ठीक है, तो अगर आपका कंसेप्ट स्ट्रांग है तो आप क्वेश्चन बना लोगे। ठीक है, तो इस, अ, Playlist में हम उसी पर ध्यान देंगे। ठीक है, ये पहला, अ, वीडियो है इस Playlist का, और ये बहुत ज़रूरी बात मैंने यहाँ लिखी है, इसको पढ़ो। ठीक है, if it makes you laugh, if it makes you smile, I am glad. ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। देखो Graph इजी है, ठीक है, but only when you start practicing questions on every topic. ठीक है, ये चीज़ ध्यान दो, मैंने फिर, फिर से बोल रहा हूँ, एवरी टॉपिक। इसका मतलब क्या होगा कि मेरा जो पढ़ाने का जो जर्नी होगा ना, वो कुछ ऐसा होगा, मैं एक टॉपिक पढ़ाऊँगा, उस पर क्वेश्चंस बनाऊँगा। ठीक है, question 1, question 2, question 3 and so on, जितने भी बनाने की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, उसके बाद दूसरा टॉपिक पढ़ाऊँगा, फिर उस पर क्वेश्चन बताऊँगा। ठीक है,
तो इससे फ़ायदा क्या होता है ना, बिल्कुल इस, इसको याद करो स्कूल में बिल्कुल ऐसे ही बताया जाता था, है ना, कि मैथ्स का याद करो बुक होता था, उसमें टॉपिक्स होते थे ना, मेंसुरेशन, ठीक है, प्रोबेबिलिटी। तो क्या होता था, जब मेंसुरेशन पढ़ाया जाता था तो उस पर क्वेश्चन बनाए जाते थे बहुत सारे, है ना, और सिमिलरली प्रोबेबिलिटी, इसी तरह बहुत सारे चैप्टर्स आते थे। तो हम इसी तरह पढ़ेंगे अपने इस टॉपिक को, Graph को, है ना। और Graph में बहुत सारे टॉपिक्स होते हैं, ठीक है, हर एक टॉपिक को उठाएँगे, टॉपिक 1 उस पर क्वेश्चन बनाएँगे, टॉपिक 2 उस पर क्वेश्चन बनाएँगे। तो उससे फ़ायदा क्या होगा, क्वेश्चन बनाने से ये टॉपिक क्लियर हो जाएगा, और इस टॉपिक पे बेस्ड कोई भी क्वेश्चन आएगा ना तो आप एटलीस्ट अप्रोच तो ज़रूर कर पाओगे। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। ठीक है, तो इंट्रोडक्शन टू Graphs ये बता के मैं आपका टाइम नहीं वेस्ट करने वाला। मोस्ट ऑफ द वीडियोस इसमें टाइम वेस्ट करते हैं यार। Graph का इंट्रोडक्शन आपको क्या चाहिए, आप कहीं से ही पढ़ लो, मैं थ्योरी बताने के लिए यहाँ पर नहीं हूँ, मैं आपका कंसेप्ट बिल्डिंग के लिए यहाँ पर हूँ। हाँ ठीक है, हाँ कुछ कुछ टर्म जान लो जो आपको जानना चाहिए कि दो तरह के Graph होते हैं। एक तो होता है अनडायरेक्टेड Graph, ठीक है, इसमें क्या है कि डायरेक्शन नहीं है, देख रहे हो, डायरेक्ट एज है, ठीक है, बस एज है। और एक होता है डायरेक्टेड Graph जिसमें एरो दिया होता है, है ना, एरो दिया होता है, वो डायरेक्टेड Graph होता है। ये अनडायरेक्टेड Graph है, ये डायरेक्टेड Graph है, डीजी और यूडीजी, ठीक है। और इसको वर्टिसीज बोलते हैं, ठीक है, और इनको एजेस बोलते हैं। मैं ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, इतना आपको पता है, और ये थ्योरी आपको जानने की ज़रूरत भी नहीं है, इतना आपको पता होगा, ठीक है।
अब देखो ग्राफ्स को समझने के लिए, ठीक है, हमने क्या पढ़ा था, अलग-अलग तरह की चीज़ें जाननी होगी हमें, टॉपिक्स होंगे या तो सब टॉपिक्स होंगे और उस पर क्वेश्चंस होगा, ठीक है। तो वो सारे थ्योरी मैं अभी बता दूंगा ना, फिर बाद में मैं क्वेश्चन करूंगा तो कोई पॉइंट नहीं रहेगा, आप रिलेट नहीं कर पाओगे। मैं चाहता हूँ कि मैं एक टॉपिक पढ़ाऊँ और उस पर क्वेश्चंस कराऊँ, ठीक है। तो उसी वक्त मैं इस टॉपिक का थ्योरी भी बताऊँगा आपको, ठीक है। थ्योरी मैं लंबा नहीं रखता क्योंकि थ्योरी हमेशा बोरिंग होती है, I know, ठीक है। बट मेरा तरीका यही पढ़ाने का होगा, मैं अभी सारे थ्योरी बता दूंगा और बाद में क्वेश्चंस करूंगा, नहीं, वैसा बिल्कुल नहीं है ना। एक थ्योरी बताऊंगा, उस पर क्वेश्चंस होंगे बहुत सारे, ठीक है। तो मैं एग्जांपल दे रहा हूँ आपको, ठीक है। हाँ, ये तो दिमाग में रखना, ट्री भी तो एक Graph ही है, ठीक है। इसको हटाओ, यहाँ देखते हैं साइकिल्स इन अ Graph, ठीक है। तो साइकिल्स इन अ Graph एक भी एक टॉपिक होगा मेरे लिए, तो एक टॉपिक है भाई ये, क्योंकि इस पे ना बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। इस पे बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। तो साइकिल्स इन अ Graph को पकड़ेंगे और इस पे क्वेश्चंस बनाएंगे तीन चार, ठीक है। तो साइकिल वाला जितना क्वेश्चन होगा ना दिमाग में बैठ जाएगा हमारे, ठीक है। उसके बाद आगे हम क्या पढ़ेंगे, दूसरा टॉपिक होगा डिग्रीज इन Graph, ठीक है, जिसमें इन डिग्री और आउट डिग्री क्या होता है वो बताऊंगा, और इन डिग्री आउट डिग्री से रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं, है ना, क्वेश्चन वन, क्वेश्चन, बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं, वो मैं आपको समझाऊंगा, ठीक है। हाँ, इतने ये सब तो बाद की बात है, है ना, और भी बहुत सारी चीज़ें आएंगी, मिनिमम स्पैनिंग ट्री, ठीक है, डाइक्स्ट्रा एल्गोरिदम, है ना, आ, ये फिर और भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं, ठीक है, वो धीरे धीरे आपको पता चलेगा, ठीक है। फिर हाँ, डिसजॉइंट सेट यूनियन, है ना, बहुत सारे टॉपिक्स हैं। बट एक बात बताओ, ये सब बताने से पहले आपको ये पता होना चाहिए ना कि भाई Graph को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, Graph रिप्रेजेंटेशन, है ना, पहले तो ये पता होना चाहिए ना। तो Graph रिप्रेजेंटेशन मेरा सबसे पहला टॉपिक होगा, टॉपिक नंबर वन, ठीक है। ये तो बात की बात है, ये जो ऊपर बताया मैंने बात की बात है, उससे पहले पता तो होना चाहिए भाई Graph को जब कोड करेंगे Graph का तो कैसे रिप्रेजेंट करोगे एक Graph को, ठीक है। तो सबसे पहला टॉपिक मेरा ये होने वाला है इसके बाद का नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। और उसमें मैं बताऊंगा Graph को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। Graph को रिप्रेजेंट कर लेंगे, जो जो तरीके होते हैं रिप्रेजेंट करने का। उसके बाद चलो ठीक है, हम मुझे कोड करना आ गया कि मैं Graph को रिप्रेजेंट कैसे करता हूँ, ठीक है। उसके बाद यानी कि ये टॉपिक क्लियर हो जाएगा मेरा, ठीक है, रिप्रेजेंटेशन वाला। उसके बाद Graph के ट्रैवर्सल आएंगे, बहुत सारे टॉपिक्स आएंगे आके। हाँ, एक और टॉपिक आ गया ट्रैवर्सल, है ना, B F S, D F S, तो वो भी तो एक टॉपिक ही है ना, उस पर भी फिर क्वेश्चंस करेंगे मल्टीपल, ठीक है। लेकिन हाँ, from before everything, before starting anything on Graph, we should first know कि भाई Graph को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं कोड में, है ना। जैसे ट्री को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, ट्री का एक लेफ्ट चाइल्ड होता है, एक राइट चाइल्ड होता है, तो हम ऐसे करते थे ना,
नोड एस्ट्रिस्क होता था, है ना, उसका एक लेफ्ट चाइल्ड होता था और एक राइट चाइल्ड होता था। आपको ट्रवर्सल भी पता है ट्री का, है ना, इन ऑर्डर होता है, है ना, पोस्ट ऑर्डर होता है, प्री ऑर्डर होता है, ये सब पता था आपको, पता है आपको। सिमिलरली Graph को भी इसी तरह फेमिलियर कर लेंगे, हमारे ज़बान पे होना चाहिए कि Graph के क्या ट्रवर्सल होते हैं, और हमें हमारे हाथों में एकदम याद होना चाहिए, मसल मेमोरी में बैठ जाना चाहिए कि भाई Graph का बी एफ एस और डी एफ एस एकदम कोई पूछेगा और मैं विद इन टू मिनट्स लिख के दिखा दूंगा, ऐसा हो जाना चाहिए। जैसे आज मैं आपको बोलता हूँ इन ऑर्डर लिख के दिखाओ ट्री का, आप तुरंत लिख देते हो, तीन चार लाइन का कोड है। इसी तरह मैं बी एफ एस और डी एफ एस Graph का व-, चाहता हूँ वैसा हो जाए आपका, तो मैं बिल्कुल वैसे ही बताऊँगा, ठीक है। तो ये हमारा इंट्रो हो गया, सबसे पहला वीडियो, ठीक है। आगे के वीडियो में सबसे पहला टॉपिक हम क्या स्टार्ट करने वाले हैं, Graph रिप्रेजेंटेशन, और कोड करेंगे, ठीक है। थ्योरी में अब मैं आपको बोर नहीं करने वाला, ठीक है। मैं बाकी वीडियोस की तरह नहीं बनाना चाहता, मैं थोड़ा डिफरेंट रखना चाहता हूँ अपना प्लेलिस्ट और अपना चैनल, है ना। मैं बोरिंग टॉपिक्स, बोरिंग चीज़ों पे ध्यान नहीं देता ज़्यादा, जो लोगों को इंटरेस्ट कराती है, जो इंपॉर्टेंट है उस पर ध्यान दूंगा, ठीक है। और हमारा नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट होगा Graph representation. So see you guys in the next video, thank you.